हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कविता और मेरे किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हमेशा की तरह फिर से मैं आप लोगों के साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए देर ना करते हुए आज की मज़ेदार सी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
तो ये बहुत ही टेस्टी हेल्दी पोहा का नरम मुलायम नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा कप पोहा लिया है। इस नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये मोटे वाले पोहे का इस्तेमाल किया है। अब हम क्या करेंगे, पोहे को एक प्लेट में निकालेंगे और इसके बाद इसमें पानी डाल के इसे लगभग दो से तीन बार अच्छे से धोकर साफ़ करेंगे ताकि पोहे में जो भी थोड़ा बहुत डस्ट वगैरह है वो अच्छे से निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से पोहे को मैंने अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एक बड़े साइज़ के मिक्सिंग बाउल में डालेंगे। इसी के साथ ही मेजरिंग कप से नाप के एक कप सूजी लेंगे। तो सूजी आप बारीक या मोटी कोई भी यहाँ पर ले सकते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, जिस कप से हमने सूजी डाली थी ना, उसी कप से सेम यहाँ पर एक कप गर्म पानी डालेंगे। आप चाहे तो ठंडा या नॉर्मल पानी भी यहाँ पर डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से गर्म पानी डालते हैं तो नाश्ता जो है जल्दी बन जाता है, साथ ही सूजी भी अच्छे से फूल जाती है। मिक्स करेंगे सभी सूजी और पोहा को अच्छे से। बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और झटपट बनने वाली रेसिपी है। बच्चे बड़े सभी इसे पसंद करते हैं, तो एक बार आप इस तरीके से घर पे ज़रूर बना कर देखिए। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने सूजी और पोहा को जो है अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, कवर करके 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि सूजी जो है अच्छे से फूल जाए। तब तक हम क्या करेंगे, इसके साथ खाने के लिए एक चटपटी सी चटनी जो है बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए पैन में लगभग दो चम्मच के करीब तेल डाला था। तेल गर्म होने के बाद मैंने यहाँ पर इसमें एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज डाला है। प्याज को मैंने यहाँ पर लंबे स्लाइसेस में कट करके डाला है। इसी के साथ ही दो हरी मिर्च, आधा इंच अदरक का टुकड़ा और दो लहसुन की कलियाँ डाली है। अब हम क्या करेंगे, इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे, यानी कि जब तक प्याज का कच्चापन जो है हल्का सा चला ना जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं प्याज जो यहाँ पर हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर के डालते हम इसमें आधा चम्मच के करीब नमक डालेंगे। मिला देंगे नमक को अच्छे से। नमक डालने से क्या होता है कि टमाटर जो है जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़े से नमक का इस्तेमाल किया है। अब हम क्या करेंगे, इसे कवर करके लगभग चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे, यानी कि जब तक टमाटर जो है अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। तीन से चार मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे और टमाटर को चेक करेंगे। तो देखिए टमाटर जो यहाँ पर काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। आप चाहे तो प्याज और टमाटर को कच्चा पीस के इसकी चटनी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से टमाटर और प्याज को हल्का सा पका के चटनी बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बनती है। चटनी में हल्की सी चिकनाहट आए, इसलिए मैंने यहाँ पर एक चम्मच इतनी चना दाल डाली है, जिसे हम फुटाना दाल भी बोलते हैं। इसके बाद मसालों में मैंने लिया है एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और चौथाई चम्मच के करीब हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। मिक्स करेंगे मसालों को अच्छे से और मसालों को हम लगभग एक मिनट के लिए भुनेंगे ताकि मसालों का कच्चापन जो यहाँ पर पूरी तरीके से चला जाए।
आप चाहे तो फुटाना दाल की जगह में इसमें थोड़ा सा मूंगफली भी डाल सकते हैं, मतलब एक टेबल स्पून इतना मूंगफली डालेंगे तो चटनी में जो है अच्छे से चिकनाहट आ जाएगी। जैसे मसाले अच्छे से फ्राई हो जाएंगे हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इस मिश्रण को पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद एक छोटे से मिक्सी जार में डालेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर लगभग दो टेबल स्पून इतना पानी डाला है। अब हम क्या करेंगे, ढक्कन लगाएंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। और देखिए यहाँ पर बहुत ही बढ़िया चटनी जो है हमारी बन के रेडी हो चुकी है। इसकी कलर और कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें एक छोटा सा तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए तड़का पैन में दो चम्मच के करीब तेल गरम करेंगे। तेल के गर्म होते हम इसमें चौथाई चम्मच राई और चौथाई चम्मच के करीब जीरा डालेंगे। इसी के साथ ही मैंने यहाँ पर दो साबुत लाल मिर्च डाली है। जैसे तड़का अच्छे से फ्राई हो जाएगा हम क्या करेंगे, तुरंत तड़के को इस चटनी के ऊपर डालेंगे। और देखिए बहुत ही बढ़िया चटनी जो है यहाँ पर बन के रेडी हो चुकी है। इस चटनी को आप अपने पसंद के अनुसार इडली, डोसा, वड़ा या उत्तपम वगैरह के साथ भी खा सकते हैं। पोहा और सूजी को साइड में रखते हुए लगभग दस मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं Suji Poha यहाँ पर काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। जितना पानी हमने सूजी और पोहा में डाला था तो पूरा पानी सूजी ने अच्छे से खींच लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, एक बड़े साइज़ का मिक्सी जार लेंगे और इसमें सभी मिश्रण को डाल के इसे अच्छे से पीस कर इसका एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार करेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर लगभग आधा कप दही लिया है, इसे भी डालेंगे। जिस कप से हमने पोहा लिया था ना, सेम उसी कप से आधा कप दही डाला है। अब हम क्या करेंगे, उसी कप से आधा कप इसमें पानी डालेंगे। और देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने लगभग आधे कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब हम क्या करेंगे, एक चम्मच इतना इसमें तेल डालेंगे। इसी के साथ ही एक चम्मच हम इसमें चीनी डालेंगे। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे, तो लगभग आधे चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। चीनी और नमक डालने से नाश्ता जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट और जालीदार बनता है और अलग से हमें इसमें सोडा या इनो वगैरह डालने की जो है बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके से मैंने बहुत ही अच्छे से स्मूथ कंसिस्टेंसी का डो जो है बन के तैयार कर लिया है। जैसे कि हम डोसे का बैटर बनाते हैं ना, उससे थोड़ा सा पतला बैटर मैंने यहाँ पर तैयार कर लिया है। पीसते समय बीच में ढक्कन खोल के मैंने फिर से इसमें आधा कप पानी डाला था, तो टोटल मैंने यहाँ पर एक कप पानी जो है पीसने के लिए इस्तेमाल किया है। दस मिनट के बाद हम फिर से बैटर को चेक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इसका तुरंत नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। अगर आप इस मिश्रण को पीसते समय चीनी और तेल का इस्तेमाल नहीं करते तो इसमें थोड़ा सा सोडा या इनो डाल सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पर गैस पर पैन जो है गर्म होने के लिए रख दिया था। जैसे ही पैन अच्छे से गर्म हो जाएगा हम क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल और पानी डाल के तवे को अच्छे से पोंछ के तैयार करेंगे। ध्यान रखें नाश्ता डालने से पहले तवे पे तेल जो है हमें बिल्कुल भी नहीं लगाना है। मतलब तवे के ऊपर थोड़ा सा तेल और पानी डाल के हमें तुरंत इसे अच्छे से पोंछ के साफ कर देना है। इसके बाद ही बैटर डालना है। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैंने बैटर डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसके साइड से और किनारों पे थोड़ा थोड़ा सा तेल डालेंगे। इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं है, मात्र एक चम्मच तेल में ये नाश्ता जो है बन के तैयार हो जाता है। अब हम इसे कवर करके दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे और फिर से इसे चेक करेंगे। जैसे ही उसके ऊपर की लेयर जो है अच्छे से सूख जाएंगे ना, तो अब हम क्या करेंगे, नाश्ते को दूसरे साइड सेकने के लिए पलट देंगे। और देखिए बहुत ही बढ़िया कलर जो इस नाश्ते में आ चुका है। यहाँ पर जो है हमें मीडियम फ्लेम पे इसे सेकना है, हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी ना सेके।
दूसरी साइड से भी नाश्ता जो यहाँ पर अच्छे से सेक चुका है तो अब हम क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे। सुबह की भागदौड़ में कम तेल में कुछ हेल्दी बनाना चाहते हैं तो इस नाश्ते को आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, बच्चे बड़े सभी इसे पसंद करेंगे। साथ ही घर में पड़ी बेसिक चीज़ों से बनता है तो हमें इसके लिए पहले कोई तैयारी वगैरह करने की भी ज़रूरत नहीं होती। अब हम सेम प्रोसेस से बाकी का बचा हुआ नाश्ता भी इस तरीके से बनाकर तैयार करेंगे। तो फिर से मैंने तवे के ऊपर बैटर डाला है और इसे हल्के हाथों से फैलाएँगे। फिर से किनारों पे थोड़ा सा तेल डालेंगे और दोनों साइड से उलटते पलटते हुए इसे अच्छे से सेक लेंगे। फ्रेंड्स, हर रोज़ मैं आपके साथ एक नई स्वादिष्ट और आसान रेसिपी लेकर आती हूँ। आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरे वीडियोज़ अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि हर रोज़ मैं आपके साथ ऐसे ही नई नई और आसान रेसिपी जो है लेकर आ सकूँ। थोड़ी देर के बाद आप देख सकते हैं एक एक करके सभी नाश्ते को बनाकर तैयार कर लिया है। इतना ज़्यादा सॉफ्ट मुलायम नाश्ता अगर आप घर पे बनाते हैं तो घर में सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। आप इस रेसिपी को सुबह ब्रेकफास्ट में या तो बच्चों के लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। उम्मीद है कि आपको आज की रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे कल ऐसी ही नई आसान और हेल्दी रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।